फाइन करते हैं 0 किसके इकवल होना चाहिए माइनस में constant term अपन में coefficient of x जिरो फाइन करते हैं 0 के लिए हम x की value find करनी होगी जो x की value होगी वही होगा जीरो इस polynomial का तो x की value find करेंगे तो यह हो जाएगा 3x plus 6 को दूसरी तरफ बेजेंगे तो यह हो जाएगा minus 6 और उसके बाद 3 को भी दूसरी तरफ बेजेंगे 3x के साथ multiply में है तो उदर जाके divide में तो minus 6 3 जाके उदर divide में तो minus 6 अपन में 3 तो 3 से cancel करेंगे 3 बंजा 3 और 3 टूसरी माइनस ठीक है minus 2 यहाँ पर minus है तो यह minus as it is रहेगा और 3 टूसरी हो जाएगा 6 तो 0 के आया minus 2 यह किसके एकपल होना चाहिए minus b by a यानि कि minus में constant term constant term क्या है यहाँ पर 6 तो इसको हम लिखेंगे minus में ठीक है क्योंकि minus sign जो है वो पहले से ही लगा हुआ है तो minus में 6 अपन में coefficient of x x का coefficient क्या है यहाँ पर x का coefficient है 3 तो minus 6 अपन में 3 इसे हम cancel out करेंगे तो बिल्कुल सेम आएगा 3 बन जा 3 और 3 टू जा 6 तो यहाँ पर भी minus 2 है और यहाँ पर भी minus 2 है तो यही relation होता है linear polynomial के zeros और इसके coefficient ठीक है अब देखते है quadratic polynomial के zeros और इसके coefficient में क्या relation होता है तो quadratic polynomial जिसका general formation कुछ इस तरह से होती है ax square plus में bx plus में c equals to 0 जहाँ पर a, b और c यह coefficient है और x जो है वो variable है और c को हम constant term कह सकते हैं क्योंकि इसके साथ कोई भी variable नहीं है ठीक है तो इसके 2 zeros आएंगे क्योंकि degree 2 है ठीक है अगर degree 1 होगी तो 1 0 आएगा अगर degree 2 है तो 2 zeros आएंगे तो quadratic polynomial की degree होती है 2 तो इसके 2 zeros आएंगे और वो 2 zeros जोंगे अगर हम उनका sum करेंगे या फिर कह सकते हैं उन्हें जोडेंगे तो sum of zeros उन दोनों zeros को जोडेंगे तो वो किसके equal होगा minus में coefficient of x upon me coefficient of x square minus coefficient of x क्या है x का coefficient है b तो हम इसे लिखेंगे minus में b upon me coefficient of x square x square का coefficient है तो sum of zeros किसके equal होगा minus b by a के equal होगा ठीक है इसी तरह से product of zeros अगर हम उन zeros का product याने कि उन zeros को multiply करेंगे तो वो किसके equal होगा constant term upon me coefficient of x square constant term यहांपर क्या है c और x square का coefficient क्या है a तो हम कह सकने c by a product जो होगा zeros का वो होगा c by a ठीक है यह relation होता है quadratic polynomials के लिए अब जो यह zeros आए हैं इनका एक example देख लेते हैं इनको verify करने के लिए तो example है यहांपर x square plus में 3x plus में 2 equals to 0 यह quadratic polynomial है तो इसके zeros को find करेंगे हम factorization method से तो इसके factorization अगर आपको आते हैं आप class 9 में यह सब चीज़े कर चुके होगे अगर आपको आते हैं तो अची बात है अगर नहीं आते हैं तो comment कीजिए उसके लिए फिर मैं एक अलग से video बनाओंगा तो इसके factors करेंगे इसके factors कुछ इस तरह से होगे x square plus में x plus 2x plus 2 ठीक है तो पहले जो है x square plus x इसमें से हम common लेंगी common यहां से क्या रहा है x तो यह आ जाएगा x plus में 1 और उसके बाद क्या है 2x plus 2 तो इसमें से हम क्या common ले सकते हैं इसमें से common ले सकते हैं हम 2 तो bracket में आएगा x plus में 1 तो इसके factors क्या होगए इसके factors होगए x plus 1 और x plus में 2 तो factors होगए x plus में 1 और x plus में 2 और इन्ही factors से हम zeros निकालेंगे ठीक है zeros का मतलब क्या होता है x की value यहां से क्या आएगी x plus में one equals two zero so x value आएगी मेंने फ्लस वन को दूसरे तरह बेंगे तो यह हो जाएगा おग्स वन और इस प्लस two x plus two equals to zero तो एक्स के अलावा job है उसको बीधेशने मेस चाहा है यानिकि फ्लस तूर दूसरी तरह बेंगे तो यह तो सम माइनस वन प्लस में माइनस टू तो सम करेंगे इनका माइनस वन प्लस में माइनस टू अगर इनका सम करेंगे तो किसके एकवल होना चाहिए माइनस बी बाए यानि कि कोफिजेंट ओफ एक्स x का coefficient क्या है, यहाँ पर 3, तो यहाँ पर minus coefficient of x है, तो minus 3 लिखेंगे इसे, ठीक है, minus 3 upon में, coefficient of x square, x square का coefficient क्या है, यहाँ पर, कुछ भी नहीं है, तो 1 होगा, ठीक है, तो 1, और denominator में 1 लिखने की ज़रूरत नहीं है, तो minus 1, plus minus, minus, तो minus 1, minus 2, equals to minus 3, denominator में 1 लिखने की ज़रूरत नहीं है, तो यह भी minus का है, यह भी minus का है, तो यह दोनों plus के हो जाएंगे, और sign रहेगा, minus का ही, तो minus 3, equals to minus 3, यह, sum of zeros वाला, जो concept है, यह वाला जो relation है, यह तो हो गया, यहाँ पर verify, तो क्योंकि दोनों equal आ रहे हैं, अब देख लेते हैं, product of zeros का relation, product of zeros यानि की multiply, तो minus 1 multiply में minus 2, तो minus 1 multiply में minus 2, यह किसके equal होना चाहिए, constant term यानि की c, अपन में coefficient of x square यानि की a, मतलब c by a, तो constant term है आपर 2, तो इसकी किसको equal होगा, 2 upon में x square का coefficient, यानि की a, x square का coefficient है 1, और denominator में अब लिखने की जरूरत नहीं होती है, तो minus minus plus, और 2 ones are 2, तो यह आएगा plus का 2, equals 2, 2 upon में बनी आनि की 2, तो product of zeros भी है, कोई equal आ रहा है, ठीक है, यह relation होता है, आपको यह ज़रूर ध्यान रखना है, sum of zeros और product of zeros, quadratic polynomial के लिए, क्योंकि यह एग्जाम में आपसे बहुत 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 पूछा जाएगा, क्योंकि पूपजाः बहुत बहुत जाएगा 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 है, झाल झाल